श्री सदगुरु महाराज की जय। संत तुलसी साहब हाथरस वाले का भजन भावार्थ सहित। नर तन दुर्लभ देव को सब कोई कहत पुकार। नर तन दुर्लभ देव को सब कोई कहत पुकार। सब कोई कहत पुकार, देव देही नहीं पावे। ऐसे मूरख लोग स्वर्ग की आश लगावे। पुण्य छीन सोई देव स्वर्ग से नरक में आवे। भरम चारे उखानी पुण्य कही ताहि रिझावे। तुलसी सत मत तत गहे स्वर्ग पर करे खखार। नर तन दुर्लभ देव को सब कोई कहत पुकार। नर तन दुर्लभ देव को सब कोई कहत पुकार। भावार्थ, सभी ऋषि और संत दृढ़ता के साथ कह रहे हैं कि मनुष्य का शरीर देवताओं के लिए दुर्लभ है। देवता को मनुष्य का सा महत्वपूर्ण शरीर नहीं मिलता जिसमें रहकर वे ईश्वर की भक्ति कर सकें। जिस स्वर्ग के निवासी देवताओं की ऐसी दशा है, ना समझ लोग विविध कर्म कांडात्मक कर्मों के द्वारा उसी स्वर्ग को प्राप्त करने की इच्छा करते हैं। पुण्य कर्मों के कारण मनुष्य स्वर्ग जाते हैं।
वहां पर्याप्त विषय सुखों का सेवन करते हैं और जब वहां उनके पुण्य कर्मों का क्षय हो जाता है तब वे अपने पाप कर्मों के फल भोग के लिए नरक में भेज दिए जाते हैं। नरक का फल भोग समाप्त हो जाने पर उन्हें पृथ्वी पर आना पड़ता है और फिर चौरासी लाख योनियों में चक्कर लगाना पड़ता है। जिस स्वर्ग में जाने वाले की ऐसी दशा होती है उसी को प्राप्त करने में मनुष्य अपना सौभाग्य समझते हैं और उसे प्राप्त करके बड़ी प्रसन्नता का अनुभव करते हैं। संत तुलसी साहब कहते हैं कि संतों का सत्य ज्ञान धारण करें, परम तत्व परमात्मा को प्राप्त करने की इच्छा करें और स्वर्ग के प्रति उपेक्षा अनादर का भाव रखें। टिप्पणी: जो पाप कर्म अधिक करते हैं और पुण्य कर्म कम, वे मरकर पहले स्वर्ग जाते हैं तब नरक में आते हैं। श्री सदगुरु महाराज की जय। व्याख्याकार संत छोटेलाल दास जी महाराज।